हाँ जी, क्या हालचाल आप सबके? मेरा नाम है संचित और आप देख रहे हैं CA Knowledge Portal. इस video में मैं डिस्कस करने वाला हूं opt out scheme का procedure for November 20 exams. आप सबको पता होगा आईसीएआई ने थोड़े दिन पहले नोटिफिकेशन निकाल के एक opt out scheme बताई थी, जहां पे स्टूडेंट्स को ऑप्शन दिया जाएगा कि यदि वो अभी 21 नवंबर से जो एग्जाम शुरू होने वाले हैं नवंबर के, Foundation के दिसंबर में होंगे, अगर वो एग्जाम नहीं देना चाहते तो उस केस में they can opt out and they can go to a new attempt which will be conducted in January and और फरवरी। और दूसरा ऑप्शन ये दिया था कि अगर वो चाहें कि वो डायरेक्टली मई 21 एग्जाम में जा सकते हैं। इन बोथ the cases जो भी उनकी एग्जाम फीस ऑलरेडी उन्होंने पे करी थी वो भी शिफ्ट हो जाएगी। Inter और Foundation, Inter और फाइनल के केस में अगर आपकी किसी सब्जेक्ट में एग्जेम्पशन थी वो भी सारी कैरी फॉरवर्ड हो जाएगी। अब इस स्कीम को रिलेटेड काफी सारे स्टूडेंट्स को डाउट्स आ रहे हैं। मैंने कोशिश करी है अपने सारे डाउट्स पिछली video में एड्रेस करने की, जिसका बट, लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। इसके अलावा भी काफ़ी सारी क्वेरीज हैं जो मैंने इकट्ठा करी हैं Instagram वगैरह से और कमेंट सेक्शन से, उन सबसे रिलेटेड मैं एक अलग video बनाऊंगा क्वेरीज रिगार्डिंग opt out. इसी video के थोड़ी देर बाद आपको वो video मिल जाएगी, आज ही शूट करूंगा उसको। मगर इस video में मैं क्वेरीज से रिलेटेड डिस्कशन नहीं करना चाहता, मैं Procedure से रिलेटेड डिस्कशन करना चाहता हूं। वो स्टूडेंट जिन्होंने डिसाइड कर ही लिया है कि वो opt out करके जनवरी फरवरी वाले एग्जाम में जाना चाहते हैं या मई 21 में जाना चाहते हैं, उनको करना कैसे है that I will tell you. Procedure बहुत ही सिंपल है, फिर भी बच्चों को छोटे छोटे डाउट आ रहे थे तो मैंने सोचा एक लाइव डेमो दिखाकर आपको ये चीज बता दूं। अच्छा, video की स्टार्टिंग में बता दूं, मैं, मेरा सजेशन वही सेम है जो मैंने अपनी लास्ट video में बोला था। Opt out की लास्ट डेट 14 December है, यानी कि जिस दिन आखिरी एग्जाम होगा आईसीएआई का, Foundation का लास्ट एग्जाम है, तब तक अगर कोई बच्चा भी opt out exercise करना चाहता है वो एक्सरसाइज कर लेगा, कर सकता है। इसीलिए कोई जल्दबाजी में opt out करने की जरूरत नहीं है। कम से कम मेरे पास 15-20 मैसेजेस आए थे Instagram पे, सर जल्दी से Procedure बता दो, Procedure. अरे भाई मैं Procedure की video ले आया हूं, बट जल्दी से इस video को देखते ही opt out मत कर लेना, वेट एंड वॉच। मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि काफी सारी चीजें अभी भी क्लैरिफाइड नहीं है। मुझे उम्मीद है दिवाली के जस्ट बाद एक एफएक्यूज आएंगे, जितना आने तो चाहिए मेरे हिसाब से, नहीं आएंगे तो अलग बात है, आने चाहिए। उन सबको देख समझ के सोच कर ही लास्ट में डिसीजन लेना है। टिल then अपनी स्टडीज को बिल्कुल ही वैसे कैरी फॉरवर्ड, कैरी आउट कीजिए, और अगर आपको opt out करना होगा लास्ट में तभी इस Procedure को फॉलो कीजिए। चलिए जल्दी से Procedure देखते हैं। मैं स्क्रीन फुल कर देता हूं इसको। Opt out करने के लिए आपको आईसीएआई की एग्जाम वेबसाइट पे जाना है, यानी कि I C I exam dot I C I dot O R G। ये वही वेबसाइट है जहां पर आपने अपना एग्जाम फॉर्म भरा था। आप यहां पर आएंगे तो आपको ऊपर ऊपर दिख जाएगा कि opt out के बारे में जो नोटिफिकेशन है वो सारी यहाँ पे दे रखी है। स्टार्ट डेट सेवेंथ ऑफ नवंबर से स्टार्ट हो चुकी है और एंड डेट अभी जैसे मैंने आपको बताया 14th ऑफ December तक ये एप्लीकेबल है। इसके बाद आपको यहाँ पर लॉगिन करना है। Again I am telling you, login ID password बहुत बच्चे बोलते हैं हमारा गलत है, गलत नहीं है, आप शायद एसएसपी पोर्टल वाला लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल रहे होगे। एसएसपी पोर्टल का लॉगिन आईडी पासवर्ड अलग होता है, इसका लॉगिन आईडी पासवर्ड अलग होता है।
आप पासवर्ड भूल चुके हैं तो इसको पहले फॉरगॉट पासवर्ड करके रिट्रीव कीजिए, उसके बाद ही आपका आगे प्रोसीजर हो पाएगा। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपको इस तरह की विंडो दिखेगी जहां पर लेफ्ट साइड में आपको अपनी बेसिक डिटेल्स दिखेंगी। अब आप अपना राइट साइड में देखेंगे तो यहां पर आपको एक एक्स्ट्रा ऑप्शन दिखने लग गया होगा, opt out for नवंबर 20। ये वाला ऑप्शन मैं आपको इसमें दिखा देता हूं अच्छे से। This is the option opt out for November 20 and यहां जाकर आप चाहें तो opt आउट कर सकते हैं। एक बार इस ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे, फिर अंदर जाके देखेंगे। Opt आउट का ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको list of terms and conditions दे रखी होंगी। ये शायद हमने ऑलरेडी अपनी पिछली वीडियो के अंदर डिस्कस कर रहे थे and I think all of you will be aware of it. फिर भी एक मैं जल्दी से बता देता हूँ, opt आउट के उन्होंने मेनली तीन रीजन स्पेसिफाई करे हैं। ये तीनों रीजंस के अंदर कोविड का रेफरेंस मिलेगा आपको, बट हम ये ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि ऑलमोस्ट हर स्टूडेंट्स opt आउट कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर आप पहली लाइन में देखेंगे any person who is COVID positive या symptoms of COVID 19 at the time of conclude at any time up to the conclusion. यानी यहाँ पर क्योंकि इन्होंने सिम्टम्स वाले स्टूडेंट्स को भी अलाउ कर दिया opt आउट के लिए, एंड आपको पता है कोविड के सिम्टम कोई बहुत अलग सिम्टम्स नहीं है, हर पर्सन को अलग अलग सिम्टम्स आ रहे हैं, किसी को फीवर आ रहा है, किसी को बॉडी पेन आ रहा है, किसी के टेस्ट एंड स्मेल जा रही है। So all this symptoms, obvious सी बात है, इसका कोई प्रूफ आईसीएआई आपसे नहीं मांग रहा और ना मांग सकता है। आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, एक सिंपल सी डिक्लेरेशन है, तो कोई भी स्टूडेंट Self Declaration के बेसिस पर बोल सकता है कि मुझे सिम्टम्स हैं and ICAI has no mechanism to check कि वो है या नहीं। अब ऐसा आईसीएआई ने, मेरे हिसाब से आईसीएआई को भी पता है कि इस प्रोविजन को कोई भी स्टूडेंट यूज करेगा, बट हाँ इंटेंशनली उन्होंने इस तरह से लैंग्वेज बनाई है ताकि हर स्टूडेंट opt आउट कर सके। कोविड का रेफरेंस इसलिए दिया ताकि कल को लीगली कोई पीआईएल के अंदर आईसीएआई पे चैलेंज आए तो आईसीएआई बोलेगा मैंने तो अपनी तरफ से कोविड वाले स्टूडेंट्स के लिए ऑप्शन दिया था, बाकी सारे स्टूडेंट्स के लिए ओपन था, बट हाँ प्रैक्टिकली एवरीवन नोज कि कोई भी इसका बेनिफिट ले सकता है। अगली चीज ये बता रखा है कि अगले पेज पे आपको ये तीन इंफॉर्मेशन मिलेगी। आपको ये तो पता ही होगा आईसीएआई ने दोनों ऑप्शन दिए हैं, एक नवंबर जो एग्जाम्स है उसका साइकिल टू जो जनवरी एंड और फेब में होगा वो भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, और अगर आप सीधा मई 21 में जाना चाहते हैं वो भी ऑप्शन अवेलेबल है। एक चीज जो पिछली वीडियो में बताई थी फिर से बता रहा हूं, अगर आप जनवरी वाला ऑप्शन लेते हैं उस केस में आपको कोई भी एग्जाम फॉर्म फिर से नहीं भरना, परमिशन नहीं है। इन अदर वर्ड्स आप वहां पर कोई भी डिटेल चेंज नहीं कर सकते। जो आपने नवंबर 20 के एग्जाम फॉर्म में दिया था, चाहे वो मीडियम हो चाहे वो आपका ग्रुप हो, वो सेम टू सेम रहेगा। It is just an extension of November exam, इसलिए उसका नाम साइकिल टू रखा है। अच्छा, कुछ बच्चे कह रहे हैं एग्जाम सेंटर बदलने की परमिशन मिलेगी। राइट नाउ तो ऐसा नहीं लग रहा है एग्जाम सेंटर बदलने की परमिशन मिलेगी, बट हाँ अलग से एग्जाम सेंटर के लिए करेक्शन विंडो आ गई दिसंबर में तो अलग बात है। मेरे हिसाब से आनी चाहिए दिसंबर के अंदर, बट राइट नाउ क्योंकि एग्जाम फॉर्म भर नहीं सकते आप जनवरी फेब के लिए अलग से, तो अभी की इंफॉर्मेशन के बेसिस पे तो मैं बोलूंगा आपका सेंटर चेंज नहीं हो सकता। ठीक है, मई ट्वेंटी के लिए उन्होंने, मई 21 के लिए क्या बोला है, इस केस में आपको अलग से एग्जाम फॉर्म भरना पड़ेगा। कब भरना पड़ेगा? मेरे हिसाब से फरवरी मार्च के अंदर आएगा इसका एग्जाम फॉर्म, उस समय एग्जाम फॉर्म भरना पड़ेगा। बट ध्यान देना, जो आपने फीस पे करी है वो एडजस्ट हो जाएगी। तो दोनों में फर्क क्या है, फीस दोनों जगह आपको अलग से पे नहीं करनी पड़ेगी, बट मई 21 में एग्जाम फॉर्म अलग से भर सकते हो। इसका मतलब मई 21 में अगर आप जाना चाहते हो, आप ग्रुप बदल सकते हो, आप अपना मीडियम बदल सकते हो और ऑब्वियसली सेंटर तो बदल ही सकते हो। ठीक है जी, यहां पर एक चीज दे रखी है, मई 21 में डिफरेंशियल फीस पे करोगे। डिफरेंशियल तभी होएगी अगर आपने ग्रुप 1 भर रखा तो और आप ग्रुप 2 भर रहे हो, इस तरह के केस में। अगर आपने कोई भी चेंज नहीं किया, पहले भी ग्रुप 1 था अब भी ग्रुप 1 है, या Foundation में जैसे ग्रुप्स होते ही नहीं है, उस केस में मई 21 में भी कोई फीस आपको पे नहीं करनी पड़ेगी। अ, अगली चीज जो यहां पे दे रखी है, आपने एक बार opt आउट कर दिया तो उसके बाद कुछ नहीं हो सकता। यही वो कारण है जिसकी वजह से हर कोई आपको सजेस्ट कर रहा है कि आप वेट कीजिए और आखिरी दिन लास्ट तक वेट कीजिए और तभी opt आउट कीजिए, क्योंकि बाद में आपका मन कर गया अगर एग्जाम देने का तो उस केस के अंदर कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं होगी। सबसे बड़ी चीज यहां पर क्या है, यहां पर एक डिक्लेरेशन जो आपको सबमिट करनी है, मैं आपको उस डिक्लेरेशन का फॉर्मेट दिखा देता हूं एक बार। यहां पे मैं आपको दिखा देता हूं, ये है वो Self Declaration फॉर्म जो आपको फिल करना है। सबसे पहली बात, सर ये फॉर्म की क्या हम प्रिंट आउट कॉपी ले सकते हैं? बिल्कुल, इसका डिक्लेरेशन फॉर्म आपको वहां टर्म्स एंड कंडीशंस में मिल जाएगा। अगर आपको चाहिए तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, Telegram group के अंदर भी ये डाल दूंगा। तो इसको, इस फॉर्म को आपने डाउनलोड करना है और इस फॉर्म के अंदर आपको बेसिक डिटेल्स भर, अ, डाउनलोड करने का इसका प्रिंट ले लेना, बेसिक डिटेल्स भरनी है, अपना नाम, फा-, अ, फादर्स नेम, मदर्स नेम लिखना है, रोल नंबर जरूर लिखना है। तो जो बच्चे पूछ रहे थे सर एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लें, हाँ एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के बाद ही आपको रोल नंबर पता लगेगा, तभी आप opt आउट ही कर पाओगे। Opt आउट में आप देखोगे दोनों ऑप्शन दे रखे हैं, यहाँ पे बड़े केयरफुली ऑप्शन को सेलेक्ट करना, जनवरी या मई में से। अब यहाँ पर एक, अ, सोशल मीडिया पे न्यूज चल रही है कि एक बच्चे ने जनवरी के लिए opt आउट किया था, उसका मई ऑटोमेटिकली कर दिया आईसीएआई ने। मुझे ना ऐसी न्यूज पे पहली बात तो विश्वास नहीं होता, क्योंकि सोशल मीडिया पे अनवेरीफाइड कुछ भी चलता रहता है। And even if I assume that उस एक बच्चे को ये दिक्कत आ रही थी तो इट्स अ टेक्निकल फॉल्ट, आप आईसीएआई को मेल करोगे ठीक कर देगा। ये फालतू की कॉन्स्पिरेसी थ्योरी मत रचा करोगे, जनवरी आप opt आउट करोगे तो आईसीएआई जानबूझ के मई 21 कर देगा, ये फालतू की बातें हैं, लीगल बातें चल रही हैं यार, चार्टर्ड अकाउंटेंट स्टूडेंट हो, कैसी कैसी बातें करते हो। अच्छा, यहाँ पर तीनों आपको ऑप्शन दे रखे हैं, जो भी सही, आ, कि किस रीजन की वजह से कर रहे हो। मोस्ट प्रोबेबली मेरे हिसाब से हर बच्चा फर्स्ट को ही टिक करेगा कि मेरे को सिम्टम्स हैं। यहाँ पर टिक करना, ओएमआर शीट की तरह इसको फिल करने मत बैठ जाना, टिक कर देना, ठीक है जी। और इसके बाद यहां पर एक चीज और दे रखी है, सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट यहां पर करना है। और नीचे क्या लिखा है, अगर आप एक माइनर हैं तो आपको पेरेंट्स से भी सिग्नेचर करवाने हैं। माइनर वाला केस एज ऑलवेज Foundation वाले केस में आएगा, Foundation के स्टूडेंट्स ही होते हैं जो माइनर होते हैं, तो वो एक बार ये, अ, डिक्लेरेशन को पेरेंट्स से भी साइन करा लेना। डेट और प्लेस वही डाल देना जहां पर आप एग्जामिनेशन सेंटर आपका चूज किया। ये डेट कभी भी 14th ऑफ December से पहले की डेट हो सकती है। अब आपने ये सारा प्रिंटेड, अ, शीट के ऊपर ये सारी डिटेल भर ली, साइन वगैरह कर लिया। इसके बाद इस शीट को स्कैन करना, स्कैन करके इसकी जेपीजी फाइल बना लेना। स्कैन करने के लिए अलग-अलग ऐप्स होती हैं, मोबाइल फोन से आप स्कैन कर सकते हो। जेपीजी फाइल बनाकर उस फाइल को अपलोड करना है अगले स्टेप पे। तो मैं आपको फिर से रिपीट कर रहा हूं, you can download this, take a print out, उसके ऊपर ये सारी डिटेल्स आपने भरनी है, इस पे साइन करने हैं, पेरेंट्स के साइन सिर्फ तभी कराने हैं अगर आप एक माइनर हैं, किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट या किसी से अटेस्ट कराने की जरूरत नहीं है, सेल्फ अटेस्टेशन की सारी गेम है ये। आ, इसकी जेपीजी फाइल बनाने के बाद अगला स्टेप बता देता हूं। इंस्ट्रक्शंस के लास्ट में आप देखेंगे यहाँ पे लिखा है I have read and understood the above. जैसे ही इसको प्रेस करेंगे अगली विंडो ओपन हो जाएगी जिसमें आपको अपनी ही डिटेल्स दिखेंगी। इस विंडो में आप देखेंगे आपको बताया होगा कि किस चीज के लिए आपने रजिस्टर किया है, जैसे कि स्टूडेंट Foundation का स्टूडेंट है, रजिस्ट्रेशन नंबर यानी कि बेसिकली आपका एनआरओ सीआरओ नंबर दे रखा होगा, नेम दे रखा होगा। यहां पर आपको बड़ा केयरफुली सेलेक्ट करना है जनवरी या मई। मेरे हिसाब से काफी बच्चे जनवरी सेलेक्ट करेंगे, मई के लिए कोई भी जाना नहीं चाहेगा, तो इसको सेलेक्ट कर लेना। यहां पर आईसीएआई की गाइडलाइंस बोलती है अगर गलती से आपने अंदर कोई और डिटेल सेलेक्ट कर ली है, अ, अंदर मतलब, अ, जब वो आपने सेल्फ अटेस्टेशन शीट प्रिंट की उस समय आपने कोई गलत डिटेल सेलेक्ट कर ली है और यहां पर आपने कोई अलग डिटेल सेलेक्ट करी है, तो जो यहां पर इलेक्ट्रॉनिकली सेलेक्ट करोगे दैट विल प्रिवेल। सो अगर कोई गलती हो भी जाती है सेल्फ अटेस्टेशन फॉर्म पे, डरने वाली बात नहीं है, that is only for your mandate. वहां पे सिग्नेचर आपके सबसे ज्यादा मैटर करते हैं, डिटेल ये वाली मैटर करेगी जो आप यहाँ फिल कर रहे हो। इसके बाद यहां पर आपको वो स्कैन्ड इमेज को डालना है, जेपीजी फॉर्मेट की होनी चाहिए, 200 केबी से ज्यादा की नहीं होनी चाहिए। इसको अपलोड करने के बाद सेव एंड प्रीव्यू करोगे, वो मैं आपको करके दिखा नहीं सकता, वो आपसे फिर से पूछेगा एक बार, do you really want to proceed, the answer is yes. And जैसे ही प्रोसीड करोगे अगली विंडो पे आप, विंडो पे आपका लिखा आ जाएगा you have been successfully opted out of November 20 exams. मेरे हिसाब से कोई मेल वगैरह कहीं पर नहीं आएगी, तो डोंट एक्सपेक्ट आईसीएआई की मेल आएगी आपके पास। So this was a very simple procedure regarding how you need to opt out. Need to नहीं बोलूंगा, how if you want to opt out, तो आपको क्या करना पड़ेगा। अब इसके ऊपर opt out से रिलेटेड बहुत सारे बच्चों की क्वेरीज हैं। एज I said मैं उसकी एक अलग सी video बना रहा हूं, तो इस video को अगर आपने लास्ट तक देखा है, इसके इमीडिएटली बाद आज शाम तक आपको एक दूसरी video मिलेगी जहां पर मैंने वो सारी कंसर्न्स एड्रेस करने की कोशिश करूंगा opt out से रिलेटेड जो हैं। Again I want to repeat this, opt out जल्द, जल्दबाजी में मत कीजिए, सोच समझ के ही कीजिएगा। लास्ट डे भी opt out किया जा सकता है एंड वो सारी क्वेरीज जो मैं अगली video में डिस्कस करूंगा उनको बड़े ध्यान से देखिएगा, then only take any procedure. आपके कोई डाउट्स हैं, क्वेरीज हैं, आप मुझे Instagram या कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। I will be more than happy to help you. Thank you so much for watching this video. Do share this video with all your friends जो इसी चीज इंफॉर्मेशन चाहते हैं। Thank you so much.